Hello students, welcome to this channel. I'm your maths teacher. Today I'm class 9th maths chapter factorization exercise 5c question number 24 को यहाँ पे हम सॉल्व कर रहे हैं। Question 1 to 23 previous videos में हम सॉल्व कर चुके हैं, उन्हें आप ज़रूर वॉच करें ताकि आपको ये एक्सरसाइज बहुत ही अच्छे से समझ में आ सके एंड आप अपने एग्जाम्स में अच्छे मार्क्स स्कोर्स कर सकें। ठीक है बच्चों, तो चलिए सॉल्व कर लेते हैं इसे। सॉल्व करने के लिए सबसे पहले इसे हम वन टाइम क्या करेंगे, नोट डाउन करेंगे। यहाँ पे a plus b whole of square minus a square plus b square, this is your equation. हमें पता है a प्लस बी का होल ऑफ स्क्वायर की आइडेंटिटी क्या होती है, क्या होती है बच्चों, होती है a square plus b square plus two a b. Minus में ऑलरेडी आपका चल रहा है ए स्क्वायर, प्लस में चल रहा है बी स्क्वायर। तो अभी देखिए हम a square a square term को साथ में लिख लेंगे, ए स्क्वायर और यहाँ पे माइनस में a square, b square already है तो बी स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर अगेन लिख लेंगे, यहाँ पे प्लस में आपका रिमेनिंग टू ए बी यहाँ पे बचेगा तो उसे भी हम लिख लेंगे। अभी देखिए a square and a square, this will be cancel out, b square plus b square, one b square plus two, वो अगेन वन बी स्क्वायर यानी कि टू बी स्क्वायर प्लस में है आपके पास टू ए बी। ठीक है बच्चों, इसको भी देखिए हम लिख सकते हैं two b into b plus two multiplied a into b. देखिए b and two, two b, यहाँ से भी टू बी आपका क्या आ रहा है, टू बी हम कॉमन ले सकते हैं। ठीक है, इन ब्रैकेट टू बी दोबारा आ गया, यहाँ से रिमेनिंग बी बचेगा, प्लस टू एंड बी हमने कॉमन ले लिया, यहाँ से रिमेनिंग बचेगा ए। ठीक है, इसको थोड़ा सा रीअरेंज कर लेते हैं। अभी देखिए टू बी इन ब्रैकेट इसको लिख सकते हैं हम ए प्लस बी। ठीक है बच्चों, ए प्लस बी लिख सकते हैं, ए प्लस बी लिख सकते हैं। तो आपका जो exercise five C question number twenty four का फैक्टराइजेशन है वो आपका two b in bracket a plus b होगा, यही आपका फाइनल आंसर होगा। क्वेश्चन था आपके पास ए प्लस बी का whole of square minus a square plus b square. ये जो क्वेश्चन था बहुत ईजी था। सिंपली हमें यहाँ पे ए प्लस बी का होल ऑफ स्क्वायर के आइडेंटिटी को क्या करना था, ओपन करना था, उसके आफ्टर रीअरेंज करके लिखना था। जो कैंसिल हो रहा था यानी कि a square and a square यहाँ पे कैंसिल हो रहा था उसे हमने कैंसिल कर दिया, b square and b square add हो रहा था हमने उसे यहाँ पे ऐड कर दिया, टू बी स्क्वायर कर दिया, प्लस में टू ए बी था। अभी हमने देखा टू बी इसके पास भी है, टू बी दोनों टर्म्स के पास में है। जब हम जानते हैं बोथ टर्म के पास सेम या फैक्टर्स हों उसे हम क्या ले सकते हैं, कॉमन ले सकते हैं। तो टू बी दोनों के पास था, हमने टू बी बाहर ले लिया, ठीक है बच्चों। एंड जो भी रिमेनिंग बचा उसे हमने रीअरेंज करके लिख दिया। यह आपका फाइनल आंसर है। एंड आई होप आपको exercise 5 C question number 24 अच्छे से समझ में आ गया होगा। कोई डाउट है वो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। एंड इफ आपको वीडियो पसंद आए देन प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.